तो यह देखो प्यारे बच्छे बहुत ही अच्छा conceptual सवाल है क्योंकि निक्ट में conceptual भी आते हैं तो ऐसे question रखना ज़रूरी होता है make the correct option जिसमें से कौन सा option अपना सही है ठीक है तो अग देखो friction always oppose the motion of the body यह बिल्कुल गलत बात है कि friction हमेशा motion को approach करता है जो हम चलते हैं तो friction हमारे पैरों के बीच यहां आगे लगता है इधर लगता है तो यह वाला जो अगर आप ऐसे देखोगे ऐसे मतलब एक contact force ऐसे लगता है उसका एक component friction होता है component नॉर्मल होता है तो friction हमेशा motion को support नहीं करता हमें चलने में help भी करता है इसे बहुत सारे जगह है तो यह option गलत है और दूसरा friction oppose the relative motion between the surface देखो अब relative motion को तो अपोज करता है ठीकना अगर लेकिन यह नहीं करना कि relative motion ने जीरो होगा तो friction जो है वो नहीं लगेगा relative motion जीरो होगा फिर भी friction लग सकता है अगर एक block इसके उपर slide कर रहा है तो यहां से कोई observer देखता है तो उसके लिए relative sliding जो friction relative motion को oppose तो करता है पर अगर relative motion जीरो है समयरा जैसे static friction के case में तभी भी friction लगता है तो relative motion को को पोच करता है kinetic friction depends upon the speed of the body when the speed of body less than 10 kinetic friction जब बोड़ी ऐसे तो ग्राप पड़े होगे तो एक बार अगर बोड़ी motion स्टार्ट हो जाती है तो kinetic friction की value constant हो जाती है इसको स्पीड से कुछ लेना देना नहीं है तो यह आप यह गलत है coefficient of friction always less than high equal to one देखो normally generally ऐसा होता है generally generally मैं लिकूं तो mu is less than equal to one होता है but in some special cases some special cases if surface is highly smooth polish कर दिये जाए तो mu greater than one आ जाता है क्योंकि आपर cohesive force बहुत हदीक हो जाता है तो एक जनरली यूज नहीं होता तो यह भी option गलत है मतलब भी option सही है थेंक्यूअ